इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते है और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जम्मिदारी नहीं होगी। यदि आप स्तर को नियंत्रित कर सकते हैं, तो आप मधुमे की गंभीर जटिलताओं जैसे कि गुर्दे की क्षती, आखों की क्षती, तंत्रिका समस्याओं और अंगों के नुकसान के जोखिम को कम कर सकते हैं। उप्योग तब तक करते रहना चाहिए जब तक यह निर्धारत किया गया है क्योंकि यह आपके भविश्य के स्वास्थी की रक्षा कर रहा है। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें। इसे पूरा निगल लें। इसे चबाएं, कुछले या तोड़े नहीं। वोगली जीएम दो टेबलेट को खाली पेट लेना है। वोगली जीएम दो टेबलेट तीन एंटी डाइबिटिक दवाओं का मिश्रण है। ग्लिमिपाइराइड, मेटफॉमिन और वोगलिबोस। जब एकल या दोहरी चिकित सा प्रभावी नहीं होती है तो वे रक्ट शरकरा के बहतर नियंतरन प्रदान करने के लिए विभिन तंतरों द्वारा काम करते हैं। ग्लिमिपाइराइड एक सलफनीलूरिया है जो रक्ट शरकरा को कम करने के लिए अग्णियाशे द्वारा जारी इंसुलिन की मात्रा को बढ़ा कर काम करता है। मेटफॉमिन एक बिगवानाइड है जो लीव में ग्लूकोस के उतपादन को कम करता है। आतों से ग्लूकोस के अवशोशन में देरी करता है और इंसुलिन के प्रती शरीर की समविधन शीलता को बढ़ाता है। वो ग्लिबोस एक अल्फा ग्लूकोसिडस अवरोधक है जो जटल शरकरा को ग्लूकोस जैसे सरल शरकरा में तूटने से रोकता है। यह भुजन के बाद रक्ट शरकरा के स्तर को बहुत अधिक स्तर तक बढ़ने से रोकता है।